अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बेटा आज का हमारा पाठ है सेवा का परिणाम। बेटा सेवा का परिणाम यहाँ पे अपने माता पिता की सेवा की बात की जा रही है, ठीक है? हम लोगों, ये एक इंसान की एक कहानी है जो अपने माता पिता का बच्चा बहुत आज्ञाकारी था। आगे चल के उसको ज़िंदगी में बहुत कामयाबी मिली क्योंकि वो अपने माता पिता की सेवा करता था और उनका आज्ञाकारी था, ठीक है? एक लड़का था, वो अपनी माता का बहुत बड़ा आज्ञाकारी था। वो अपनी माता के हर आदेश का दौड़कर पालन करता था, जैसे कि हमने बताया। उसका नाम शेख फरीद था। एक रात में उसकी माँ को कुछ प्यास लगी तो उसने उन, उन्होंने आवाज़ दी, बेटा मुझे प्यास लगी है, थोड़ा पानी ले आओ। उसकी माँ को रात में प्यास लगी तो उन्होंने अपने बेटे को आवाज़ दे के कहा, बेटा थोड़ा पानी ले आओ। बेटा गया, लेकिन जब बेटा गया तो घड़े में पानी नहीं था। वो फिर दौड़ता हुआ पानी लेने गया कुएँ के पास, ठीक है। फिर वो कुएँ के पास गया, कुएँ से पानी लेने, घड़े में पानी भरने गया। तो जो कुएँ से पानी लाने में बेटा थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लग जाएगा। खैर वो दौड़ के गया, लेकिन जब वो पानी लेके लौटा तब उसकी माँ सो चुकी थी। अब क्या करे, उसने सोचा कि माँ को जगाने से कष्ट होगा, इसलिए वो माँ के जागने की प्रतीक्षा करता रहा, मतलब इंतज़ार करता रहा कि माँ जब उठेंगी तब हम उनको पानी दे देंगे। करते करते पूरी रात बीत गई। सवेरे जब माँ की नींद खुली तो उन्होंने अपने बेटे के हाथ में पानी का ग्लास खड़े देखा। माँ ने कहा, बेटा क्या तुम उस समय से अब तक खड़े हो? बेटे ने कहा, हाँ अम्मी जान, मैं तभी से खड़ा हूँ ताकि जब आपकी आँख खुले तो मैं आपको पानी दे सकूँ। फरीद ने बड़े आदर से कहा। माँ ये सुनकर बहुत खुश हुई, उसने अपने बेटे को बहुत सी दुआएं दी। फिर वही बच्चा आगे चल के शेख फरीद के नाम से प्रसिद्ध हुआ, ठीक है। उसने जीवन में बहुत बड़ा मकाम हासिल किया, ठीक है। इसलिए इस पाठ से हमें शिक्षा ये मिलती है कि हमें अपने माता पिता का सच्चे मन से आदर करना चाहिए और उनकी सेवा करनी चाहिए, ठीक है बच्चों। जज़ाकल्लाहु खैर।